देखें मैं को यह पराधी तो हूँ नहीं और एक चुनावा मुख्यमंत्री हूँ इस देश का स्वतंत्र आजाद नागरिकूं सो मुझे वहाँ जाने से क्यों रोका जा रहा है मेरी समझ के बाहर है और मैं समझता हूँ कि वहाँ पे दुनिया भर के बहुत बड़े बड़े निता आ रहे हैं सिंगापूर में और सिंगापूर की सरकार ने स्पेशली मुझे बुलाया है दिल्ली में शिक्षा और स्वास्त के उपर जो करांती हुई है और दिल्ली में अलग अलग शित्रों में जो तरक्की हुई है दिल्ली मॉडल के बारे में वहाँ पे प्रस्तुत करने के लिए तो पूरी दुनिया के लीडर्स जो हैं वो दिल्ली मॉडल के बारे में सुनेंगे और तो ये इससे देश का गौरव बढ़ेगा इससे देश की देश का नाम होगा दिल्ली मॉडल की चर्चा अब लोग जानते हैं पूरी दुनिया में हो रही है जब टरंप साब आये थे उनकी वाइफ मिलेनियर टरंप ने भी दिल्ली के स्कूलों के बारे में सुना था वो दिली के स्कूल देखने गई, उसके बाद उन्होंने दिली की शिक्षा करांती के बारे में काफी तारीफ की, उसके पहले नौरवे की पूर्व प्रधानमंत्री दिली के महला क्लिनिक देखने के लिए आईे, यूनाइटेड नेशन्स के पूर्व महासचिव बानकी मौन साहब वो दिली के महला क्लिनिक देखने के लिए आए ये तो देश के लिए गर्व की बात है अच्छी बात है हमें इस किसम की इसको और एंकरेज करना चाहिए तो मैं समझता हूं कि केंदर सरकार को ऐसी चीजों को रोकना नहीं चाहिए ये अच्छी बात नहीं है जाहिर दो और पर राजनीटी है और और इसके लावब कोई कारण नजर नहीं आ रहा ऐसा तो है नि कि कोई कोट ने रोक लगा रखी है मेरे जाने पर मैंने कोई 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 अपराद कर रखा है को कोई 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 की रोक नी है एक आम नागरिक भी तो बहर जाने के लिए स्वतंतर है तो फिर अर्विंद केजरिवाल क्यों नहीं जा सकता चुनावा मुख्यमंत्री क्यों नहीं जा सकता और मैं जिस काम के लिए जा रहा हूँ मैं तो वैसे विदेशों में जादा नहीं जाता मैं तो वैसे ही बहुत कम जाता हूँ, पिछले 5-7 साल से जब से मैं बना हूँ, मुझे लगता है एक दो विजिट्स को छोड़के मैं गया ही नहीं हूँ, लेकिन जब देश की बात आती है, देश का नाम रोशन होने जा रहा है, देश की तरक्की की बात हो रही है, दुनिया देश की बात कर रही है, तब तो मुझे लगता है कि हमें अपने पार्टी भाजी वाली राजनीती छोड़के सबको एक साथ होके, एक जूट होके देश की तरक्की की बात करें जाए हूँ, अटा, अटा, अटा,